Hello students, how are you? I hope you are fit and fine at your home and doing your homework regularly and properly. Students, today we start now chapter 8 Rural Livelihood. ग्रामीण क्षेत्र में लोगों की जो आजीविका है वो कैसे है, कैसे ग्रामीण जो एरिया के व्यक्ति हैं वो कैसे अपनी लाइफस्टाइल, कैसे उनका लाइफस्टाइल होता है, कैसे वो अपने जीवन को चलाते हैं, क्या-क्या काम करते हैं, इन सब के बारे में हम रीड करेंगे चैप्टर 8 में। In the first chapter we looked at the many kinds of the diversity in our lives. हमने चैप्टर फर्स्ट में क्या रीड किया था बेटा? काइंड ऑफ डाइवर्सिटी, अलग-अलग जो विविधताएं हैं उनके बारे में, क्या अलग-अलग लैंग्वेज बोलने वाले हैं, अलग-अलग रिलीजन वाले व्यक्ति हमारे देश के अंदर रहते हैं, तो इस प्रकार डाइवर्सिटी हमारे देश के अंदर है। We also explored how living in different region has an effect on the work people do. तो इस प्रकार हम देखते हैं कि विचार, अ, करेंगे कि अलग-अलग एरिया में रहने वाले लोगों के काम धंधे पर क्या असर होता है, कैसे वहाँ के लोग जो काम करते हैं उनका इफेक्ट होता है। द काइंड ऑफ प्लांट्स, जैसे अलग-अलग के पेड़ पौधे होते हैं, ट्रीज होते हैं, क्रॉप्स होती हैं, things that become important to them, वो कैसे किस तरह से इम्पोर्टेंट वो चीज़ें हो जाती हैं। इस चैप्टर में we will look at the different ways, लोगों के अलग-अलग तरीके in which people earn their living in village, गाँव में पैसे की जो अर्निंग है वो कैसे करते हैं। And here too as in the first two chapter, हमने पहले दो चैप्टर में जो रीड किया है, will examine whether people have equal opportunity to earn a living, क्या लोगों के पास आजीविका चलाने के या पैसे कमाने के अर्निंग मनी के जो सोर्सेज हैं वो कितने अवेलेबल हैं, कितने उपलब्ध हैं, जो अपॉर्चुनिटी है वो कितनी अवसर उनके पास, कितने मौके हैं पैसा कमाने की। We will look at the similarities in their life situation and problem that they face. तो हम देखेंगे इस लेसन के अंदर जो उनकी कंडीशन है, वो परिस्थितियाँ हैं, वो कैसे एक दूसरे से मिलती जुलती है या एक दूसरे से अलग हैं, किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो इन सब के बारे में हम चैप्टर 8 में रूरल लाइवलीहुड में रीड करेंगे। यहाँ हम एक एग्जाम्पल के तौर पर, एक कहानी के तौर पर विलेज ले रहे हैं, कलपट्टू विलेज। तो जो हमारे बुक में है Kalpattu village, Kalpattu is a village that close to the sea coast in Tamil Nadu. कहाँ है ये? सी कोस्ट है, समुद्री किनारे पे तमिलनाडु, समुद्री किनारे पर है तमिलनाडु। जैसे हम इंडिया के मैप के अकॉर्डिंग देखते हैं, ये हमारा नीचे का साउथर्न पार्ट है, तो ये सा-, यहाँ हमारी जो श्रीलंका है, तो यहाँ जो हमारा तमिलनाडु स्टेट है, तमिलनाडु में कौन सी ये जगह है, इसके सी कोस्ट होता है बेटा। ये जो हमारी बे ऑफ बंगाल है या साइड में, तो बे ऑफ बंगाल का जो ये बॉर्डर है इसको सी ऑफ कोस्ट बोलते हैं।
People here do many kind of work, यहाँ लोग अलग अलग टाइप के काम करते हैं। एज इन अदर विलेजेस, जैसे दूसरे गाँव के लोग काम करते हैं ऐसे ही यहाँ के लोग भी काम करते हैं। As in the other villages, दूसरे गाँव के जो लोग हैं, here too their non farm works, जो खेती के अलावा जो कार्य करते हैं, एक तो कल्टीवेशन के अलावा, एग्रीकल्चर के अलावा जो काम करते हैं, मेकिंग बास्केट, टोकरियाँ बनाना, मेकिंग यूटेंसिल, बर्तन बनाना, मेकिंग पोट्स, घड़े बनाना, मटके बनाना, ब्रिक्स, ईंटें बनाना, बुलक कार्ट, गाड़ियाँ, बैलगाड़ियाँ बनाना। तो ये काम करते हैं खेती के अलावा। खेती तो करते ही हैं, खेती के एक्स्ट्रा जो खेती से एक्स्ट्रा काम है वो ये करते हैं। There are people who provide service, और जो दूसरे लोग हैं जो सेवाएँ देते हैं, सेवाएँ करते हैं, ब्लैक स्मिथ जो लोहार का काम करते हैं, नर्सिस, टीचर्स, वाशरमैन धोबी, वीवर्स कपड़ा बनाने वाले, बार्बर हेयर कटिंग करने वाले, साइकिल रिपेयर मशीन जो साइकिल की रिपेयरिंग करते हैं, सो ऑन। तो ये सब जो कारीगर हैं वो गाँव के अंदर मिलते हैं। There are also some shopkeeper traders, गाँव के अंदर कई दुकानदार भी होते हैं, व्यापारी भी होते हैं। इन द मेन स्ट्रीट, गली में, लुक लाइक ए बाजार, जो गाँव की जो मेन गली होती है तो वहाँ बहुत सारी शॉपकीपर शॉप्स होती हैं, तो वह गली बाजार की तरह दिखती है। तो ये कलपट्टू के बारे में हम रीड कर रहे हैं, ये कलपट्टू की बातें हैं सारी। We find a variety of small shop, तो वहाँ पर कई छोटी दुकानें भी हैं, सच एज टी शॉप, चाय की दुकान, ग्रोसरी शॉप्स जो चाय के अलावा, एंड टेलर है वहाँ कपड़े सिलने वाला है, क्लोथ शॉप है, बार्बर शॉप है, नाई की दुकान जिसको बोलते हैं, two fertilizer and seed shop, दो दुकानें वहाँ पर खाद और बीज की भी हैं। कहाँ पर वे, ये हम कलपट्टू की बातें कर रहे हैं। तो वहाँ देखें चाय की, सब्जी की, जो किचन की ज़रूरतों का सामान है वहाँ अलग अलग शॉप पे हमें मिल जाता है। There are four tea shop, वहाँ चार चाय की दुकानें हैं मेन। तो विच इज सेल टिफिन, जो टिफिन सेल करती हैं, सच है इडली, डोसा एंड उपमा। तो वहाँ पर जो मेन है इडली, डोसा और उपमा मिलता है इन द मॉर्निंग, सुबह में जो खाने को मिलता है इडली, डोसा और उपमा। लेकिन snacks like vadai, wounds and Mysore pak in the evening, evening में उनको क्या क्या मिलता है, बड़ा मिलता है, वोड़ा मिलता है एंड मैसूर पाक मिलता है। तो ये ध्यान देना है अपने। Near the tea shop is a corner, जो चाय की दुकानें हैं फोर, उनके कॉर्नर में एक ब्लैक स्मिथ फैमिली है, लोहार का परिवार है। Home serves as their workshop, तो उसने अपने घर में ही दुकान ओपन कर रखी है। Next to their homes is a cycle hire, तो वहाँ उससे थोड़ी सी आगे ही एक साइकिल रिपेयर करने वाले की दुकान है। And two families earn a living by washing cloth. दो परिवार हैं जो कपड़े धोने के या धोबी का काम करके अर्निंग करते हैं। There are some people who go to the nearby town to work as a construction worker. तो कुछ व्यक्ति जो हैं बिल्डिंग, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बन रही होते हैं, वहाँ एज ए वर्कर के तौर पर काम करने के लिए जाते हैं। और लोरी ड्राइवर भी हैं, कुछ गाड़ियाँ चलाने वाले ड्राइवर भी हैं। तो इस प्रकार the village is surrounded by low hills. गाँव के चारों तरफ क्या है, छोटी छोटी ही पहाड़ियाँ हैं। Paddy is the main crops. Paddy होता है धान, राइस। राइस की जो क्रॉप्स है वहाँ की मेन क्रॉप्स है, that is grown in the irrigate lands, क्योंकि वहाँ पर पानी है वो उपलब्ध मात्रा में है, अच्छी मात्रा में है। Most of the family earn living of the through agriculture. ज़्यादातर जो परिवार हैं वो अपनी खेती से ही अपना गुजारा करते हैं, अपनी आजीविका कमाते हैं। इसके साथ साथ खेती के साथ साथ जो अदर एक्टिविटीज़ हैं वहाँ, there are some coconuts grows grind, तो वहाँ पर कोकोनट के पेड़ के बगीचे भी पाए जाते हैं। कोकोनट्स नारियल के काफ़ी बाग वहाँ पर पाए जाते हैं। और cotton, sugar cane and plant plantain are also grown. तो वहाँ पर कोकोनट्स के, कॉटन के, शुगर केन के और केले के वहाँ पर बाग पाए जाते हैं। There are mango orchard, वहाँ पर आम के बगीचे भी पाए जाते हैं। Let us now meet some people who work in the fields in Kalpattu. तो यहाँ हम कुछ ऐसे लोगों की बात, बात करेंगे जो कलपट्टू गाँव में खेती करते हैं। We can learn about farming from them. उसके बारे में हम जानेंगे कि कैसे वो खेती करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ हम तुलसी के बारे में रीड करेंगे। तो तुलसी क्या है? All of us here work on the Ramalingam lands. तो ये जो वर्कर्स हैं वो किसकी ज़मीन पर काम करते हैं? रामालिंगम की ज़मीन पर काम करते हैं। He has twenty acres. कितने एकर्स ज़मीन है उसके पास? Twenty acres. वो paddy fields in the Kalpattu. Kalpattu में धान की ट्वेंटी एकर्स लैंड है उसके पास। I was married use to work on paddy field in my paternal village. तो ये तुलसी क्या कह रही है? तुलसी अपने बारे में बता रही है कि शादी से पहले मैं मायके में जब थी, अपने पिता के घर थी, तो I work from eight thirty in morning till four thirty in the evening and Karuthama Ramalingam wife supervise us. तो वह कह रही है कि शादी से पहले मैं मायके में भी धान के खेतों में मजदूरी करती थी, लेकिन यहाँ सुबह एट थर्टी से लेकर यहाँ रामालिंगम के खेत में फोर थर्टी तक काम करना पड़ता है।
और राम लिंगम की जो वाइफ है क्रूरथमा, वो काम का ऑब्जर्वेशन करती है, सुपरवाइज करती है, कैसे काम कर रहे हैं मजदूर, उनकी देखरेख करती है। अब तुलसी क्या बता रही है कि this is the one of few times in the year that I find regular work. ये साल के कुछ महीने में है जो जब रेगुलर वर्क मिलता है, नियमित रूप से वर्क मिलता है। नाई now I am transplanting the paddy. तो स्टार्टिंग कब होती है काम की? जब ट्रांसप्लांटिंग की जाती है, पैडी के जो प्लांट्स होते हैं उनको एक स्थान से हटाकर दूसरे स्थान पर लगाया जाता है। Second time plants have grown a bit, Ramalingams will call us again for weeding and that finally once again for the harvesting. फिर ये बताती है कि जब धान की फसल थोड़ी सी बड़ी हो जाती है और उसके अंदर जो दूसरे एक्स्ट्रा प्लांट्स है वो ग्रो करते हैं, तो उसको हटाने के लिए, उसकी वेडिंग करने के लिए बुलाते हैं और लास्ट में जब धान की कटाई की जाती है उसके टाइम उनको बुलाया जाता है। तो when I was young, जब वो जवान थी तो I could do this work with no difficulty, तो इन काम को करने में कोई डिफिकल्टी नहीं होती थी। But now as I grow older, जब मैं बड़ी होने जा, जा रही हूँ, यानी कि उम्र थोड़ी सी ज़्यादा होती जा रही है, I find bending for long hours, काफ़ी घंटों तक झुके झुके काम करने से, and with my feet in water very painful, और जो पानी के अंदर काम करने से, क्योंकि जो राइस की जो क्रॉप होती है उसमें पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, पानी फसल के अंदर खड़ा रहता है, तो फिट के जो उसके पैर हैं उसमें दर्द होता है। Ramalingam pays rupees forty per day, जो जो रामालिंगम है वो चालीस रुपये पर डेज देता है। तो इस प्रकार this is a little less than what labours get in my home village. तो इस प्रकार यह बहुत ही कम रेट है जो उसके गांव के मजदूरी रेट से बहुत कम है, जो गांव में रेट मिलता है उससे भी बहुत ये कम है। But I come here because I can depend on him to call me whatever there is work. मैं रामालिंगम के खेत पे इसलिए आती हूँ क्योंकि भरोसा करते हैं रामालिंगम पर, जब भी काम होता है तो वो अपने खेत में काम करने के लिए बुला लेता है। तो इस प्रकार because I can depend on the him call whenever there is, जब काम होता है खेत में वो बुला लेता है। अनलाइक अदर, दूसरों की तरह he does not go looking for cheaper labour from other villagers, लेकिन बाकी लोगों की तरह आस पड़ोस के गांव में सस्ते मजदूर ढूंढने नहीं जाता है, वो यहीं पर जो मजदूर मिलते हैं उसके काम करवाता है। My husband Raman, तो ये तुलसी बता रही है इसके पति का नाम क्या है, रमन है। लेबर है, वो भी एक मजदूर का काम करता है। Don't own any land, उनकी अपनी कोई जमीन नहीं है। During this time of the year he spray pesticide, तो वह जब स्प्रे करने की जरूरत होती है तो वो पेस्टिसाइड का स्प्रे भी करता है, कीटनाशक दवाइयों के स्प्रे करता है। When there is no work, जब कोई काम नहीं होता खेतों में तो उस समय।
He find work outside, कहीं दूसरी स्थानों पर काम ढूँढने के लिए चला जाता है। Either loading sand from the river on stone from the quarry nearby. तो वो सैंड को लोड, सैंड होता है रेत, जो रिवर में रेत पाया जाता है उस रेत को, जो बालू रेत है वो र-, अ, का उस रेत को गाड़ियों में लोडिंग करने का कार्य उसको मिल जाता है। या फिर जो पत्थर हैं वो पत्थरों को ट्रक में लोडिंग करने के लिए उनको काम मिल जाता है। This is sent by trucks, ये ट्रक भेजे जाते हैं in the nearby town to make houses. जो घर बनाने के लिए रेत की जरूरत पड़ती है या पत्थरों की जरूरत पड़ती है वो आसपास के गाँव में भेजे जाते हैं। Apart from the working on the lands, खेती पे काम करने के अलावा I do all the task at home, घर के काम किए जाते हैं सारे। Cook food for my family, अपने परिवार के लिए खाना पकाना, क्लीन द हाउस, घर की सफाई करना, वॉश क्लोथ, कपड़े धोना। तो ये जो तुलसी है ये खेतों में काम करने के अलावा ये दूसरे काम भी घर पर करती है। I go with other womens to the nearby forest, आसपास के जो जंगल हो, होते हैं वहाँ से दूसरी औरतों के साथ कलेक्ट करने के लिए जाती है। फायरवुड, जो आग जलाने के लिए, खाना पकाने के लिए, लकड़ियाँ लाने के लिए भी जाती है। About 1 kilometre away we have a village borewell from where I fetch the water. तो गाँव के 1 किलोमीटर दूर वहाँ पर एक बोरवेल है, वहाँ से पानी लाया जाता है। My husband help in getting material such as a grocery for the house. जो उसके पति हैं वो उसकी मदद करते हैं घर का सामान या साग सब्जी लाने के लिए। तो ये अपनी फैमिली के बारे में बता रही हो किस प्रकार कार्य करते हैं। आवर स्कूल गोइंग डॉटर्स, उसकी जो बेटियाँ हैं वो स्कूल जाती हैं। Are the joy of her life, अपने लाइफ को मजे से रह रही हैं। Last year one of them fell ill, last year पिछले साल उनमें से एक है जो बीमार हो गई थी। Had to be taken to the hospital in town, तो टाउन शहर के हॉस्पिटल में उसको ले जाया गया था। We had to sell our cows to pay back the money we borrowed from Ramalingam for her treatment. अपनी बेटी के इलाज के लिए जो रामालिंगम से धन बोरो किया था, उधार लिया था, उसको वापस देने में, वापस चुकाने के लिए हमें अपनी जो गायें थी वो भी बेचनी पड़ी। तो इस प्रकार जो तुलसी है वो अपनी सारी जो एक्टिविटीज़ हैं अपने परिवार की वो अपनी यहाँ पर उसने शेयर की है। तो यहाँ देखिए बेटा, जो राइस की क्रॉप है उसका जो टाइम पीरियड होता है वो कब से स्टार्ट होती है कब तक। तो जून का जो मंथ होता है तो उसमें प्रिपेयरिंग सैपलिंग की जाती है, यानी कि जो, अ, राइस के प्लांट्स हैं वो तैयार किए जाते हैं। तो रा-, राइस के प्लांट तैयार किए जाते हैं, फिर ट्रांसप्लांटिंग की जाती है। राइस के प्लांट के लिए कम एरिया में बीज बोया जाता है, तो राइस प्लांट जब हो जाता है तो यहाँ से राइस प्लांट करके ल-, बड़े एरिया में इसको ग्रो करवाया जाता है। तो इस प्रकार यहाँ से हटा के इस एरिया में इसको ग्रो करवाने के लिए लगाया जाता है, तो इसको बोलते हैं ट्रांसप्लांटिंग। फिर है वीडिंग। वीडिंग का मतलब इससे जो पैडी की प्लांट्स हैं, पौधे, इनके बीच में एक्स्ट्रा अदर जो प्लांट्स हैं वो ग्रो हो जाते हैं, तो उसको हटाने के लिए वीडिंग किया जाता है। फिर लास्ट में इसकी कटाई के लिए, हार्वेस्टिंग के लिए काम किया जाता है नवंबर और अक्टूबर में। तो ये टाइम पीरियड है राइस की जो क्रॉप है उसको ग्रो करने का। As you saw in Tulsi story, poor family, जैसे कि आपने देखा है तुलसी का जो स्टोरी है, कहानी है, एक पर, गरीब परिवार है, in rural area often spend a lot of time every day collecting firewoods, जो ज़्यादातर अपना समय है वो यूज करते हैं कलेक्ट करने में फायरवुड, लकड़ियाँ, गेटिंग वाटर, पानी लाने में, और ग्रेजिंग देयर कैटल, अपने पशुओं को चराने में। Even though they do not earn any money, वो इसके अलावा कुछ ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाते हैं फ्रॉम दीज एक्टिविटीज़, जो ये एक्टिविटीज़ हैं, they have to do them for the household, वो घर का जो काम है जैसे कलेक्ट फायरवुड करना, गेटिंग वाटर है, ग्रेजिंग देयर फील्ड, तो इससे उनको पैसा नहीं मिलता, वो अपने घर की अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए काम करते हैं। The family need to spend time doing this as they are not able to survive on the little money they are earn. तो इस प्रकार जो उसकी फैमिली है तुलसी की, तो कोई दूसरा ऐसा और कोई काम नहीं करती जिससे उनको पैसे की अर्निंग हो जाए, अपने जीवन को चलाने के लिए कोई दूसरा कार्य नहीं करते हैं। तो ये गुजारा इस प्रकार से थोड़े सी इनकम से उनका जो लाइफस्टाइल है वो बहुत ही गरीब होते हैं, और तो अपनी घर चलाने के लिए और अपनी जीवन को सर्वाइव करने के लिए ये सब काम उनको करने पड़ते हैं। Nearly two fifth of all rural area, गाँव में लगभग पाँच व्यक्तियों में से पाँच व्यक्तियों में से कोई दो हर व्यक्ति तो मजदूरी का काम करते हैं। पहले दो व्यक्ति क्या मतलब कोई भी दो व्यक्ति मजदूरी करते हैं, बाकी थ्री कोई ना कोई सोर्सेज होता है जिसे वो इनकम करते हैं। एग्रीकल्चर लेबर का काम करते हैं। इन आवर कंट्री, हमारे देश में, there are some who have small plots, कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनका अपना कुछ थोड़ा सा प्लॉट्स होते हैं, लैंड होती है। While other like Tulsi and are landless, कुछ तुलसी की तरह बिना ज़मीन वाले होते हैं जिनके पास थोड़ी भी ज़मीन नहीं होती है। Not being able to earn money throughout the year forces people in many rural areas to travel, travel long distance in search of work. This travel on migration take place during particular season. तो इस प्रकार हमारे जो देश के अंदर to earn money throughout the पूरे साल जो पैसे कमाने का काम है रूरल एरिया के अंदर, तो पैसे कमाने के लिए लंबे दूर स्थानों पर जाना पड़ता है इन सर्च ऑफ वर्क, काम की खोज में। तो ये यात्रा, ये माइग्रेशन, माइग्रेशन होता है one place to move another place, तो इसको बोलते हैं माइग्रेशन ड्यूरिंग पर्टिकुलर सीजन। किसी विशेष मौसम में जो जहाँ उनको काम मिलता है वहाँ जाकर वो काम ढूंढते हैं। तो ये थी किसकी स्टोरी थी? तुलसी की स्टोरी थी। तो तुलसी की स्टोरी में आपने रीड किया कि कैसे वो उसकी फैमिली है, पुअर फैमिली है, कैसे अपना जो लाइफ स्पेंड करते हैं। अब करते हैं शेखर के बारे में, हम थोड़ा सा रीड करते हैं। Shekhar, we have to carry this paddy to our house. जो पैडी की क्रॉप है उसको जब तैयार होने के बाद उसको बेचने के लिए कहा जाता, अपने सॉरी तैयार होने के बाद काटने के बाद अपने घर लाते हैं। जो उसकी परिवार है जस्ट फिनिश्ड हार्वेस्टिंग, उन्होंने अभी अभी जो पैडी की क्रॉप्स है उसको हार्वेस्ट किया है, कटाई की है आवर फील्ड खेत से। We don't own much lands, only two acres. उनके पास भी ज़्यादा ज़मीन नहीं है, सिर्फ टू एकड़ है शेखर की फैमिली के पास। We manage to do all the work on our home, लेकिन वो सारा टू एकड़ का जो काम होता है वो अपने आप खुद मिलकर फैमिली मेम्बर कर लेते हैं। At time specially during the harvest, लेकिन जो हार्वेस्ट का टाइम होता है, कटाई का टाइम होता है, I take the help of other small farmer, तो हम दूसरे जो छोटे किसान हैं उनकी आपस में मदद लेते हैं और उन मदद करते हैं। Turn help them harvest their fields, हम एक दूसरे की आपस में कटाई का टाइम एक दूसरे की मदद करते हैं जो छोटे फार्मर होते हैं। The trader came me seeds, जो व्यापारी होता है वो सीड्स एंड फर्टिलाइजर के लिए लोन दे देता है। To pay back this loan I have to sell my paddy to him at the somewhat lower price. तो जब लोन लिया है ट्रेडर से तो वापस जब वो फसल को बेचने जाते हैं, धान की फसल को बेचने जाते हैं, तो उस टाइम उसको वापस दे दिया जाता है lower price than what I would get in the market. यानी मार्केट में जो उचित रेट होता है उसके अकॉर्डिंग उसको लो प्राइस ही दिया जाता है। He has sent his agent, जो ट्रेडर्स है वह अपने एजेंट को भेजता है रिमाइंड करवाने के लिए, फार्मर को याद दिलवाने के लिए कि who have taken loan, कि किन किसानों ने उससे लोन लिया है, that will sell the paddy only to him. और ट्रेडर कहता है कि वो अपनी धान की जो फसल है वो सिर्फ उसी ट्रेडर को बेचे। I will probably get sixty bags of paddy from my fields. खेत से जो शेखर है सिक्सटी बैग्स उनके धान के मिले उनको। Some of this I will sell to settle the loan, कुछ उनमें से उनको बेचने पड़े कि, क्या करने के लिए, लोन को चुकाने के लिए। The rest will be use, जो बचा हुआ धान है उसको यूज करेंगे इन my home, अपने घर में जरूरत पूरा करने के लिए। But whatever I have will last only eight months, लेकिन पिछले आठ महीने में, पिछले जो आठ महीने हैं वो ये पता चलता है कि जो I need to earn some money, तो पिछले आठ महीने से मुझे ये एहसास हुआ कि मुझे और पैसा कमाने की ज़रूरत है। So I work in Ramalingam rice mill, और वो काम करना शुरू करता है राइस मिल में, जो राइ रामालिंगम की राइस मिल है। Here I help him collect paddy from other farmers in the neighbouring villages. तो इस प्रकार जो मदद करता है वहाँ के पड़ोसी गाँव के किसानों से धान इकट्ठा करने में उसकी मदद करता हूँ। किसकी? रामालिंगम की। We also have a hybrid cow, तो उनके पास अपनी एक गाय भी है। Whose milk we sell in the local milk cooperatives, वो उसका दूध अपने आस की पास की जो कोऑपरेटिव समिति है वहाँ पर बेचते हैं। This way we get a little extra money for our everyday needs. तो इस प्रकार रोज़ के जो खर्चे हैं हमारे उससे थोड़ा ज़्यादा पैसा हम कमा लेते हैं। तो ऑन बीइंग इन डेप्ट, कर्ज लेने पर क्या कंडीशन होती है, जो फैमिली की कर्ज जिसने ले लिया होता है तो कर्ज लेने से जो कंडीशन होती है कैसे क्या होती है। You have read above, जैसे कि हमने रीड किया ऊपर। Often farmer like Shekhar need to borrow money, Shekhar की तरह जो दूसरे किसान हैं उनको भी बोरो करना पड़ता है, धन को उधार लेना पड़ता है। परचेज बेसिक थिंग्स, जो ज़रूरत की वस्तुएँ हैं उनको लेने के लिए, लाइक सीड, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स, बीज लेने के लिए, खाद लेने के लिए, कीटनाशक दवाइयाँ लेने के लिए। They borrow this money from the money lenders, जो पैसा लेना पड़ता है किससे? मनी लेंडर से। जैसे मनी लेंडर कौन है? Ramalingam. Okay, it's if the seed are not good quality, कई बार क्या होता है जो बीज होता है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं होता है। और पे, पेस्ट अटैक देयर क्रॉप्स, कई बार जो कीड़े हैं, कीट्स हैं, वो अटैक कर देते हैं फसल पर। There then can be major crop failure, तो इनकी जो मुख्य फसल होती है ईयर की वो भी फेल हो, ख़त्म हो जाती है, ख़राब हो जाती है। तो लोन लेने के बाद, फसल ख़राब हो जाने के बाद जो गरीब किसान है वो पैसे कहाँ से चुकाएगा। The crop can also be ruined, जो फसल है वो कई बार ख़राब हो जाती है, किसके कारण? Monsoon does not bring enough rain, तो मानसून में जब प्रॉपर ढंग से बारिश नहीं होती है। When this happen farmer sometime, तो इस कंडीशन में किसान क्या करता कभी कभी unable to pay back their loans, अपना जो लोन उसने लिया है, मनी बोरो की है, उसको वापस चुकाने में असफल हो जाता है। For the family to survive, और परिवार का गुजारा करने के लिए they may even have to borrow more money, और ज़्यादा पैसा उधार लेना पड़ता है, दोबारा से उसको लोन लेना पड़ता है या उधार लेना पड़ता है पैसा। Soon the loan become so large that no matter what they earn, तो जैसे ही ये लोन और ज़्यादा लार्ज अमाउंट में हो जाता है तो they are unable to repay, दोबारा ये ज़्यादा अमाउंट को रीपे करने में, दोबारा पे करने में वो और असफल हो जाते हैं। इस प्रकार जो पुअर फार्मर हैं उनकी जो प्रॉब्लम है वो बढ़ती चली जाती है। This is when we can say they are caught in debt. तो कई बार आपने सुना होगा कि मैं तो कर्जे के अंदर जकड़ लिया गया है, मुझे कर्जे ने जकड़ लिया है, कर्ज इतना बढ़ जाता है कि इन द रिसेंट ईयर, कुछ पिछले सालों में has become a major cause, ये मुख्य कारण बना हुआ है डिस्ट्रेस अमंग फार्मर, किसानों के अंदर जो स्थिति है कर्ज के अंदर दबते चले जाते हैं, कर्ज के नीचे उन कर्ज का प्रेशर उनके ऊपर बढ़ता चला जाता है। In some area this has also Resulted in many farmer committing suicide. तो इस प्रकार जो बहुत सारे एरिया के किसान हैं कई बार सुसाइड भी कर लेते हैं, क्योंकि उनका जो लोन है या बोरो मनी है वो उसका उतारने में सफल नहीं होते हैं और किसान का जो हाई इंटरेस्ट रेट है वो ज़्यादा होता है, इसलिए पैसे उसमें और ऐड होते चले जाते हैं और जो कर्ज है वो दिन प्रतिदिन और बढ़ता चला जाता है। तो स्टूडेंट वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसके लिए आज हम इतना ही करवाते हैं, बाकी का चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ध्यान से सुनना है, लेसन को समझना है। Okay student.